सच्छ्रिया काल, तुसी देख रियों पंजाबी वलो आज जापां गल करांगे पिपल दे रोख बारे इस दे अइने फाइदे ने कि जिस दे नाल तुसी कार बैठे बहुत सारियां बिमारियां पजा साकते आओ जान देयां जोदों मी तानू समा मिले हफ़ते वेच एक वार पिपल दे रोख दा पत्ते नू तोड़के हथा वीच मलो ए बहुत जादा लाब मिल दे केदे एक ताएं जिन्नी मी नाकरात्मक उर्जे ओ अपने अंदर सोख लें दे दूसरा एस सरीर नू अनेका तरादे लाब दें दे पिपल दी दातन करन नाल दांद बहुत जादा मजबूत होंदे ने जे कोई रोज एक पत्ता या ओधे अगले कोमल पत्ते कोज हिस्से पत्ते दा खान दे ते इस नाल तनाव चिंता जो एवे जिसनों मानसिक परशानियां होन ओ काट जान दियाने एव वद्धी उमर दा असर भी कट होंदे एस वेच एंटी ओक्साइड होंदे ने एदे जो ते छाल आई हुन दिये ना उन्हों सुका के कोट के ओधा चे लेप बना के अपने मूधे लाया जाए ता रंग साफ करते एदे ना चूडियानी पैंदियां एदे ना जिना दियां अडियां बड़ी छेती फट जान दियाने वेच दराराजियां पैयां रहन दि जेकर किसे व्यक्ति नूँ जहरीली कोई भी चीज काट चै कोई जानवर काट चावे ते ओसुते उबले होई पिपल दे पत्यानों लौन नाल काफी फरक पैंदै पिपल दे पत्ये चमडी पैदा होई इंफेक्शन नूँ जड़ो खतम कार दे हन जेकर चमडी रोग नाल जुंजन वाला व्यक्ति इस दे पत्यां दा काड़ा बनाके पीवे ता ए रोग होर भी तेजी नाल दूर होंदै पेटियां समस्यां में इद नाल दूर होंदियाने पिपल दे पत्ये पेटियां बिमारियां जिमें गैस, कबच अधे पेटि इंफेक्शन नूँ खतम करन सहाई हुँँदे ने पिपल दे पत्यां नो पानी च उबाल के स्वेरे खाली पेट सेवन करना पेटियां काफी समस्यां मां हाल होंदियाने जिकर तो हड़े पेट अंदर कीडे हन ता पिपल दे पत्यां दे चूरं च इकोजी मातरा च गोड आते सोंफी मिलाके खान नाल पेटते कीडे वी खतम हो जान देने। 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 हार कार वीच एक बंदेनु ताई हुंदिय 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 जी में दिक्कत हो गिये। कोज लोकानू बड़ी जादी चमडी दी प्रोब्लम होंदिये। एमे की करना है। जड़ी पिपल दी चाल हुंदिये ना। उत्तो जड़ी लाथ दिये। ओ वी ग्राम लेके उन्नू कोटके 200 ग्राम पाणी मिच उबाल लवो। जोतो ओ चोथा हिस्सा रहे जे। उन्नू छान केते पील लवो। इस सारियां जिन्नियां मीत्वडियां चमडी दिया समस्यावाने ओतो निजात मिल जेगी। जिमें दाद होगे, खाज होगे, किसनू होणी, किसनू खारिश होई जानी। ए इनना सब चिज्जां तो निजात बढ़ंदिये। कुछ तर्मा ते ग्रंथां दे लोग ता एवी मानते ने कि जिमें शनीवार एदे आसे पासे प्रिकर्मा करनाल पाव कुम नाल ते इन्नू पाणी दे नाल हर मनो कामना पूरी हुं दिये कुछ लोग क्या करते सी भी एवी रोख कारना लाओ उधे पिछे कारण एवी हुं दा सी कि जेड़ा एवी रोख खाना इदे जड़ा ने बड़ी छेती फैल दियाने अधे एवी जीमें जीमें गर्मी वाद दी है ओमें ओमें एदे पत्ते बहुत जादा बाहर हों दे ने प कार विच जदो आपा लोने या एद या जड़ा बड़ी छेती फैल दियाने ते ए अपने कार दी निहां जोने उन्नों छेती हिला देगा एशली कार निसी लाया जान्दा पर एदे नाल कई ज़्यादा लोका ने आंध विश्वास चोड़ देते कि एदे ते फलाणी देविच जद लाणने या ते आपा की ये भी आपा शान्ती पसान्द हुन दिये ते जदो जान्वर उत्ते बेंदेने ते ओर चीन चड़ा आप जादी कार देने जेस कारन दिक्कत ओं दीसी ते दूसरा भी जड़ा एदिया आपने कार दिया जो हिनी आने ओधे थले तक जान्गे ते कारनों नुकसान पन चाउन्गे एसली केहा जान्दासी भी कार ना लाओ कि हुन्दासी भी केहा जान्दासी ना भी ए रोकनों ना वड़ो क्यों केहा जान्दासी क्योंकि ए आपानों चोवी केंटे ओक्सीजन देन्द है एसली ए रोक बड़ा कीमती है ता के जान्दा सी भी इनुवड़ो न एसली एनल वाक्ष्वाक्ष तरांद या मिथ्था जोड़ देतीयां गिया ते कहा गया जो इनल आप पुरा हो जान्द जो वी चीज वाहिगरु जी ने कुद्रत ने पैदा किती है ओधा कोई ना कोई जो है फैदा जरूर है ते पिपल वलके रोखदा था बहुत ही वड़ा फैदा है पर एसनु वर्तो करनतों पहला एक वरिता ड़े जो वी व्याद हकीम नेडिया या फिर कोई डॉक्टर है ते ओस दी सलाज जुरूर लवो पिपल दे एने फाइदे ने ना वी जेकर तुसी पत्ता तोड़की हाथ दे वेच ओन्यों रगडी जाओगे ना ते ओधा वितानों एने फाइदे ने कि आपा ओगेणी नी साकदे हरेक रोख आपानू छात फालते देंदा ये ते ओधे नाल ओ एक संजीवनी बूटी वांग अपने सरीर ली अपने आसपास ली कम कर दे बस लोड हुन दी है थोड़ी ची जानकारी दी जे सही जानकारी मिल जे ते आपानू डॉक्टर कोल जान दी ज़रूरती नी पई अपना दिमाग है ना जे अपा एदी सही तरह वर्तो कर लिये अपनी जड़ी बिमारियां तो आपनी जातवा सकते हैं बस लोड है थोड़ी जी सुचेत हो के जानकारी कठी करके ते उदे उते चलनते जी में अजकल किये कि आपा अपने मुखोते वकवक तरांदियां चीजान माल रहे हैं हना ते जेस्ते नाल पैसे अते सेहत दुआ च पाणी नाल त्रिफला चुरन लेए अते एक चमच गरम पाणी वेश त्रिफला चुरन प्योंके उतोन उटाक दू सवेरे ओठतियां सार ओ पाणी नाल मू तो वो तो अड़ा मोखवी शीशे वांग चमकेगा अते जुदो आपा रात नो त्रिफला चुरन खादा तो स्वेरे पेट इन्नी अच्छी तरह साफ होएगा कि सारे रोग ही खतम कर देगा सिर्फ एक छोटी जी चीज है जिए आपां करिए तो आपां सेहित पखो बहुत अंद्रूस रहसा करें जिन्ना दा वजन वात है ओ रात नो अद्दा चमच त्रिफला चुरन खाके तो ओदे नाल वी अपने कई तुरा दे रोग दूर होंदे एसली पिपल दा रोख वी ज़रूर लगोना चायते पर करतों दूरी ते क्योंकि यांचो जड़ा होंदिया ने वो बढ़िया चाया फैल दिया ने जेस्तेकार कार्दी निहानों डार होंदे इसकार कार्त थोड दूरी ते लगाओ ति एदे लखा बेनफीट ने जिदे नाल अपना सरीर निरोग रह सकते फिर आओ ये तरीके वर्तिये